बच्चों अभी हम बात कर रहे हैं उन बच्चों के लिए जिनको neet 2024 में अपीयर होना है और जिनकी अभी तक बहुत ज़्यादा तैयारी नहीं है। तो बहुत ही समराइज मैनर में हम चीज़ों को यहाँ डिस्कस कर रहे हैं और समझने का प्रयास कर रहे हैं, समझाने का प्रयास कर रहे हैं। तो अभी इस वीक का हमारा चैप्टर है biomolecule. पिछले चार लेक्चर में हम लोग बात कर चुके हैं, इस पिछले चार लेक्चर में हम लोग बात कर चुके हैं, आ, पिछले चार पार्ट में हम लोग इसके बारे में डिस्कस कर चुके हैं और ये फाइनल लेक्चर है जो लगभग 30-40 मिनट का रहेगा और इसमें पूरे biomolecule को सिंगल शॉट में हम डिस्कस करेंगे। So this is R K Shukla, ex faculty for Allen Kota as well as Aakash Institute Janakpuri Delhi and nowadays at Neetvinayak YouTube channel. तो <clears throat> biomolecule, आज का टॉपिक biomolecule. और जब हम biomolecule में बात करते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं प्राइमरी मेटाबोलाइट और सेकेंडरी मेटाबोलाइट। इन दोनों टर्म को हमें समझने की जरूरत है। देखो, प्राइमरी मेटाबोलाइट में क्या आता है? प्रोटीन आता है, शुगर आता है, फैट आता है, न्यूक्लिक एसिड आता है। और इनकी खास बात यह है, this are found in animal, plant, fungus and microbes. ये इन चारों में पाए जाते हैं और जनरल मेटाबॉलिज्म को ये कवर करते हैं। इनका कवरेज क्या होता है? जनरल मेटाबॉलिज्म को कवर करते हैं। अगर सेकेंडरी मेटाबोलाइट की बात करें तो इसमें वो कंटेंट आते हैं, वो मेटाबोलाइट आते हैं जो एनिमल में नहीं पाए जाते। फिर कहाँ पाए जाते हैं? ये प्लांट में पाए जाते हैं, फंगस में पाए जाते हैं, माइक्रोब्स में पाए जाते हैं, बट एब्सेंट इन एनिमल। और इनका प्लांट के लिए, फंगस के लिए, माइक्रोब्स के लिए क्या फंक्शन है वो अभी तक हमें समझ नहीं आया। इसके एग्जाम्पल क्या है? टर्पीन्स है, टॉक्सिन है, पिगमेंट है, पॉलीमेरिक है। ये सब हमारे लिए, ह्यूमन बीइंग के लिए बहुत काम के हैं, बट उस प्लांट के लिए, उस फंगस के लिए, उस माइक्रोब्स की बॉडी में ये क्या काम करता है अभी तक हमें समझ नहीं आया। That's why this are considered as secondary metabolite. ठीक है, फिर इसका सेकेंडरी मेटाबोलाइट पर क्वेश्चन बनता है तो उस, उसका एक एग्जाम्पल हमने, उसका एक फॉर्मूला हमने बनाया, top deal for G S, G S for general study, मतलब जनरल स्टडी को पढ़ने के लिए टॉप जी डील है, टॉप डील फॉर जीएस। यहाँ पर टी टू है, आपको मालूम है हमारे फॉर्मूलाज में स्मॉल लेटर का कोई मतलब नहीं होता, जैसे ओ का यहाँ कोई मतलब नहीं है। ठीक है, तो याद रखना, पहला टी फॉर टर्पिन्स, दूसरा टी टॉक्सिन एंड पहला पी पिगमेंट और दूसरा, दूसरा पी हो जाएगा पॉलीमेरिक। इसी तरह डी फॉर ड्रग, अगर हम ई की बात करेंगे तो ई क्या हो जाएगा? Essential oil. अगर ए टू की बात करेंगे तो alkaloid as well as antibiotic. अगर हम एल की बात करेंगे then L is lectin and F for flavonoid.
ठीक है, हम जब जी की बात करते हैं तो याद रखना गम और एस टू का मतलब scent as well as spices. All these, all these are different type of secondary metabolite which are found in different organisms but not found in animals. ठीक है, फिर इनका कुछ एग्जाम्पल समझ लो। टर्पीन्स का एग्जाम्पल क्या है? मोनोटर्पाइंस एंड डाइटरपाइंस। टॉक्सिन का एग्जाम्पल क्या है? राइसिन है, एब्रिन है। पिगमेंट का एग्जाम्पल क्या है? एंथोसाइनिन है, कैरोटिनॉइड है। पॉलीमेरिक का एग्जाम्पल क्या है? रबर है, गम है, सेलुलोज है। ड्रग का एग्जाम्पल क्या है? बिनब्लास्टिन है और करक्यूरिन है। एसेंशियल ऑयल का क्या है? लेमन ग्रास ऑयल। और एल्केलॉइड का एग्जाम्पल क्या है? मॉर्फिन है और कोडीन है। Got it my point? तो ये हमने बात किया प्राइमरी एंड सेकेंडरी मेटाबोलाइट के बारे में। अब दूसरा पॉइंट यहाँ पे आता है micro, bio micro molecule and bio macro molecule. थोड़ा सा समझने की जरूरत है बेटा। वो मॉलिक्यूल जिनका जो साइज है 800 डाल्टन के आसपास है, मतलब 1000 डाल्टन से कम है, वो क्या कहलाते हैं? Bio micro molecule. और जिनका साइज 10,000 डाल्टन से ज्यादा है वो क्या कहलाते हैं? Bio macro molecule. जो बायो माइक्रो मॉलिक्यूल है वो एसिड सॉल्यूबल है, जबकि bio macro molecule acid insoluble है। Got it my point? उसके अलावा जब हम फिल्टर करते हैं तो बायो माइक्रो मॉलिक्यूल का साइज छोटा है तो उनका फिल्ट्रेशन हो जाता है और वो फिल्ट्रेट फ्रैक्शन में शामिल हो जाते हैं, लेकिन बायो macromolecule का फिल्ट्रेशन नहीं होता और वो फिल्टर में ही रह जाते हैं। This is called as retentate. तो ये रिटेंटेट फ्रैक्शन का हिस्सा है। ठीक है, चलो इसके एग्जाम्पल को हम जानने का यहाँ पे प्रयास करते हैं, इनको हम जानने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले वही बात है, एक कंपैरिजन है bio micro molecule less than 1000 more than 10,000, और एसिड सॉल्यूबल, ये एसिड सॉल्यूबल फ्रैक्शन है, ये इनसॉल्यूबल फ्रैक्शन में आता है, सेकंड वाला इनसॉल्यूबल फ्रैक्शन में आता है। और एग्जाम्पल की बात करें तो पहले का एग्जाम्पल क्या है? ग्लूकोज है, अमीनो एसिड है, बेस है, शुगर है, फॉस्फेट। दूसरे का एग्जाम, अब, अब इसमें देखो ग्लूकोज से क्या बनता है? स्टार्च बनता है। ग्लूकोज बायो माइक्रो मॉलिक्यूल में है और स्टार्च कहाँ जाता है? Bio macro molecule. इसी तरह से amino acid bio micro molecule में है, लेकिन जब उससे प्रोटीन बन जाता है तो ये बायो macromolecule हो जाता है। इसी तरह से base sugar phosphate bio micro molecule में है और जब इनसे न्यूक्लिक एसिड बन जाता है तो वो बायो macromolecule हो जाता है। इस बात को अच्छी तरह से याद रखना। और फैटी एसिड और ग्लिसरॉल ये दोनों हालांकि स्मॉल साइज का है, बट चूंकि ये एसिड इनसॉल्यूबल है और रिटेंटेड फ्रैक्शन में आता है तो इसे हमने बाइको, बायो माइक्रो मॉलिक्यूल में रख दिया है। तो जब हम बायो माइक्रो मॉलिक्यूल का कैटेगराइजेशन करते हैं तो याद रखना जो बायो माइक्रो मॉलिक्यूल है वही एसिड सॉल्यूबल फ्रैक्शन में आता है और वही फिल्ट्रेट फ्रैक्शन में आता है।
इसी तरह से जो बायो macromolecule है, यही एसिड इनसॉल्यूबल फ्रैक्शन में आता है और यही रिटेंटेट फ्रैक्शन में आता है। रिटेंटेट का मतलब क्या है, जब हमने फिल्टर किया तो इसका फिल्ट्रेशन नहीं हुआ और ये फिल्टर में ही बाकी रह गया, that's why this is called as retentate fraction. अब लिपिड का एक अलग कोर्स है, लिपिड का एक अलग डिजाइन है, उसको जानने की जरूरत है। देखो लिपिड का जो मॉलिक्यूलर वेट है, it is about 800 dalton और लेस देन दिस, मतलब इसे बायो माइक्रो मॉलिक्यूल होना चाहिए, बट ये एसिड इंसॉल्यूबल है और फिल्टर, इसका फिल्ट्रेशन होता नहीं है, फिल्टर में रह जाता है। मतलब तीन कैरेक्टर में से इसके दो कैरेक्टर बायो माइक्रो मॉलिक्यूल जैसे हैं, एसिड इंसॉल्यूबल है और रिटेंटेड फ्रैक्शन में रहता है। केवल एक character molecular weight less than 800 dalton, यही एक कैरेक्टर है जो कैसा है, यही एक कैरेक्टर बायो माइक्रो मॉलिक्यूल जैसा है, तो हमने इसे बायो macromolecule में रख दिया है, इस बात को याद रखना। उसके बाद हमें समझना है type of amino acid on the basis of R, R for alkyl group. Amino acid का बेसिक फॉर्मूला क्या है? मैं इसका बेसिक फॉर्मूला है आर, अमीनो एसिड क्या है, अमीनो में इसमें एक तो एन एच टू है और एक C double O H, N H two है और सी डबल ओ एच है। In specific condition N H two पर पॉजिटिव चार्ज आ सकता है और सी डबल ओ एच पर नेगेटिव चार्ज आ जाता है। तो अगर एक ही मॉलिक्यूल में पॉजिटिव चार्ज भी संभव हो और नेगेटिव चार्ज भी संभव हो, then such kind of molecule is called a zwitterion. ठीक है ना, क्या कहलाता है ये? ज्यूटेराइन कहलाता है, क्योंकि इसमें एक ही समय पर पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज दोनों संभव है। आगे हम डिस्कस करेंगे। अब इसके टाइप में बहुत क्वेश्चन आते हैं, तो एक फॉर्मूला है हमारा GAS, G for glycine, A for alanine, S for serine. अब याद रखना, अगर आर एल्किल की जगह एच है तो ये हो जाएगा ग्लाइसिन, बाकी सब स्टेबल है। अगर आर की जगह सी एच थ्री है तो ये हो जाएगा एलेनिन, और अगर आर की जगह C H two O H है then it will be serine, बाकी एच सी, बाकी सब स्टेबल है। तो ये गैस तीन अमीनो एसिड हुआ। ग्लाइसिन में आर की जगह एच है, एलेनिन में आर की जगह सी एच थ्री है और सेरीन में आर की जगह सी एच टू ओ एच। अब दूसरे पर आ जाओ। अब दूसरा है हमारा एसिडिक, बेसिक और न्यूट्रल अमीनो एसिड और एरोमेटिक अमीनो एसिड। अब इसका एक फॉर्मूला हमने बनाया गालव टिप। गालव हमारे एक महर्षि हुआ करते थे जिन्होंने मध्य प्रदेश के ग्वालियर शहर की स्थापना की। तो गालव टिप, अब यहाँ पर आ, सबसे पहले हमने क्या लिया है, एसिडिक लिया है। तो एसिडिक का एग्जाम्पल क्या है, ग्लूटामिक एसिड जी। बेसिक का एग्जाम्पल क्या है, लाइसिन। न्यूट्रल का एग्जाम्पल क्या है, बी फॉर बेलिन। और एरोमेटिक में क्या आता है, टायरोसिन, ट्रिप्टोफैन, टायरोसिन और phenyl alanine. These are the example of aromatic. ठीक है, फिर एसेंशियल अमीनो एसिड। बेटा एसेंशियल अमीनो एसिड क्या होता है, जरा इसको समझने की जरूरत है। देखो कुल मिलाकर 20 तरह के अमीनो एसिड होते हैं जिनसे हजारों प्रकार के प्रोटीन बनते हैं। इन 20 टाइप में से 12 ऐसे हैं जिनका सिंथेसिस हमारी बॉडी में हो जाता है, बाकी 8 ऐसा है जिनका सिंथेसिस हमारी बॉडी में नहीं होता। हालांकि बॉडी को 20 के 20 अमीनो एसिड की जरूरत है और 20 के 20 अमीनो एसिड हमारी बॉडी में रिक्वायर्ड है, एसेंशियल है। बट 12 ऐसा है कि जिसको हम बना सकते हैं, तो अगर ये हमारे फूड मटेरियल में ना भी हो तो भी काम चल जाएगा, तो उसको हमने कह दिया नॉन एसेंशियल। 8 अमीनो एसिड ऐसा है जिसे ह्यूमन बीइंग का सिस्टम नहीं बना सकता, तो वो हमारे भोजन में होना ही चाहिए, तो उसको हमने कह दिया एसेंशियल अमीनो एसिड। याद रखना है 20 में से 20 अमीनो एसिड की जरूरत हमारी बॉडी को बराबर है, ऐसे सभी एसेंशियल हैं। ठीक है, तो अब हमने एसेंशियल के लिए एक फॉर्मूला मैंने यहाँ दिया, मैट विल फ्लाई। थोड़ा सा स्पेलिंग चेंज किया है। मैट क्या कहते हैं, चटाई को कहते हैं। Will W I double L के बजाय मैंने वी आई एल कर दिया, and F L Y fly की जगह पी एच एल वाई, मतलब चटाई उड़ेगी। M for methionine, T for tyrosine, second T for threonine, B for valine, I for isoleucine, L for leucine, PH for phenylalanine and L by for lysine. All these are essential amino acid. ठीक है, अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं प्रोटीन के बारे में। प्रोटीन में सबसे पहले इसके फंक्शन को हम डिस्कस करें। कॉलेजन, ये इंटरसेलुलर ग्राउंड सब्सटेंस है। ट्रिप्सिन क्या है, एंजाइम है। इंसुलिन क्या है, हार्मोन है। Antibody fight infectious agent, antibody क्या होता है, गामा ग्लोबुलिन। रिसेप्टर क्या है, सेंसरी रिसेप्शन करते हैं स्मेल, टेस्ट और हार्मोन का। और ग्लूट फॉर क्या करते हैं, enamel, enable glucose transport into cell, cell में ग्लूकोज ट्रांसपोर्ट को ये एनाबिल करते हैं, बनाते हैं। अब याद रखना कोलेजन एंड रूबिस्को, कोलेजन की खास बात ये, ये एनिमल में सबसे ज्यादा पाई जाने वाली प्रोटीन है, जबकि जो रूबिस्को है राइबुलोज बाइफॉस्फेट कार्बोक्सिलेज ऑक्सीजनेस, ये पूरे बायोस्फीयर में सबसे ज्यादा पाई जाने वाली प्रोटीन है। अब प्रोटीन के स्ट्रक्चर के बारे में बात कर लें। प्रोटीन का चार तरह का स्ट्रक्चर होता है, primary structure, secondary structure, tertiary structure और क्वाटरनरी स्ट्रक्चर।
देखो जब प्रोटीन सिंथेसिस स्टार्ट होता है तो सबसे पहले अमीनो एसिड पेप्टाइड बॉन्ड से जुड़कर एक लंबी पॉलीपेप्टाइड चेन बनाते हैं। इस डायग्राम में जो ये ग्रीन कलर से दिखाया हुआ है ये पेप्टाइड बॉन्ड है। पेप्टाइड बॉन्ड अमीनो एसिड के साथ मिलकर, अमीनो एसिड के साथ मिलकर एक लॉन्ग पॉलीपेप्टाइड चेन बनाते हैं। अब याद रखना इसका, अब एक बात यहाँ पे याद रखना, इसका, इसका एक फॉर्मूला याद रखना, नील। इसके लेफ्ट, इसके लेफ्ट साइड में पहला अमीनो एसिड पाया जाता है और इसे हम कहते हैं एन टर्मिनल। पहला अमीनो एसिड कहाँ पाया जाता है? लेफ्ट साइड में, and this is called as N terminal. और राइट साइड में अमीन, लास्ट अमीनो एसिड पाया जाता है और ये क्या कहलाता है? सी टर्मिनल। और termination end at right side, इस बात को याद रखना। तो जो लेफ्ट साइड का अमीनो एसिड है वो पहला अमीनो एसिड है और ये एन टर्मिनल, ठीक है। अब उसके बाद क्या होगा कि पॉलीपेप्टाइड चेन बनने के तुरंत बाद या तो ये राइट हैंडेड क्लॉकवाइज हेलिक्स बनाएगा जिसे कहते हैं अल्फा हेलिक्स, या ये इस तरह से बीटा प्लीटेड शीट बनाएगा जिसे कहते हैं beta pleated sheet, and both of them are considered as secondary structure for protein. ये प्रोटीन का सेकेंडरी, सेकेंडरी स्ट्रक्चर कहलाता है। अब देखो सेकेंडरी स्ट्रक्चर तक, तक तो नेसेसरी है। अब अगर ये एंजाइमेटिक प्रोटीन है तो इसमें टर्सरी स्ट्रक्चर बनता है जिसमें ये अल्फा हेलिक्स या beta pleated sheet hollow woollen ball like structure बनाते हैं। इस तरह से देखो बीच में ये खाली है और इसमें देखो इस तरह से दरारें बनती हैं, ये इस तरह से दरारें बनती हैं और ये दरारें क्या कहलाती है? एंजाइम की एक्टिव साइट। एंजाइम की active site hollow woollen ball like structure में ये दरारें क्या कहलाती है? एंजाइम की एक्टिव साइट। और ये एक्टिव साइट वो होती है जहां पर सबस्ट्रेट फंस जाता है, क्रियाकारक फंस जाता है और जिससे प्रोडक्ट का फॉर्मेशन होता है। So this structure is called as tertiary structure, necessary for enzyme. अगर एंजाइम को होना है तो उसमें टर्सरी स्ट्रक्चर होना ही है। अब कुछ प्रोटीन ऐसे हैं जैसे हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन में ग्लोबिन, ग्लोबिन प्रोटीन है, it is consist of four polypeptide chain. तो पहले तो क्या होगा, चारों polypeptide chain hollow woollen ball like structure बनाएंगे। इस तरह से hollow woollen ball like structure ये चारों पॉलीपेप्टाइड चेन बना देंगे। उसके बाद ये चारों पॉलीपेप्टाइड चेन आपस में जुड़ जाएंगे, इस तरह से ये अटैच हो जाएंगे। और जब इस तरह से एक से ज्यादा पॉलीपेप्टाइड चेन आपस में जुड़ेगी, this is called as quaternary structure of protein. And best example is haemoglobin. Globin contain four chain, two alpha and two beta. अब उसके बाद बात करेंगे कार्बोहाइड्रेट के बारे में। देखो कार्बोहाइड्रेट में तीन चार चीजें हमें समझना है। एक तो मोनोसैक्राइड, कार्बोहाइड्रेट का जो सिंगल यूनिट है ये क्या कहलाता है? मोनोसैक्राइड। कभी-कभी मोनोसैक्राइड मॉडिफाई हो जाता है तो क्या बन जाता है? डिराइव्ड मोनोसैक्राइड। और जब बहुत सारे मोनोसैक्राइड आपस में जुड़ जाते हैं तो क्या बनाते हैं? ये पॉलीसैक्राइड बनाते हैं। इस बात को याद रखना। और मोनोसैक्राइड की दो यूनिट डाइसैक्राइड कहलाती है, तीन यूनिट ट्राइसैक्राइड कहलाती है, चार यूनिट टेट्रासैक्राइड और पांच यूनिट पेंटासैक्राइड, और दो से पांच तक यूनिट क्या कहलाती है? ओलिगोसैक्राइड। तो मोनोसैक्राइड में पेंटोस, पेंटोस मतलब पांच कार्बन से बना हुआ स्ट्रक्चर, इसके दो एग्जाम्पल हैं, ribose and deoxyribose. Hexose mean six carbon से बना हुआ स्ट्रक्चर, इसके कई सारे एग्जाम्पल हैं जैसे ग्लूकोज है, फ्रक्टोज है, गैलेक्टोज है। फिर डिराइव्ड मोनोसैक्राइड जिस पे क्वेश्चन सबसे ज्यादा आते हैं, इसमें क्या आता है? Glucosamine and N acetyl glucosamine. These are example of derived monosaccharide, glucosamine and N-acetyl glucosamine. और पॉलीसैक्राइड की बात करते हैं तो इसमें स्टार्च है, ग्लाइकोजन है, सेलुलोज है, इन्यूलिन है, काइटिन है। अब पॉलीसेक, अब इसमें जरा कुछ स्ट्रक्चर को समझने की जरूरत है। देखो यहाँ पर हमने पेंटोज शुगर को लिया है। पेंटोज शुगर में पांच कार्बन, बेटा ये जितने एंगल हैं ये सब कार्बन है, कार्बन को दिखाया नहीं जाता ऐसी चेन में, बट सारे एंगल का मतलब कार्बन होता है। तो ये पहला कार्बन है, ये दूसरा कार्बन है, ये तीसरा कार्बन है, ये चौथा कार्बन है। और जब भी कार्बोहाइड्रेट बनेगा तो जो लास्ट कार्बन है वो मेन चेन से बाहर निकल जाता है। इस पोजीशन या पर यहां पर ऑक्सीजन होता है। अभी हम पेंटोज शुगर की बात कर रहे हैं। पेंटोज शुगर का एग्जाम्पल क्या है? राइबोज है और डीऑक्सीराइबोज है। अब जरा ध्यान से समझो, जब ये डीएनए आरएनए बनाएगा, पेंटोज शुगर का काम मेनली क्या होता है? डीएनए आरएनए बनाना होता है। जब ये डीएनए आरएनए बनाएगा तो इसके पहले कार्बन पर बेस जुड़ेगा। बेस मतलब nitrogenous base, adenine, guanine, cytosine, thymine, uracil. Second carbon ये तय करेगा कि ये राइबोज है या डीऑक्सी डीऑक्सीराइबोज है। अगर सेकंड कार्बन पर OH है तो ये राइबोज है, और अगर इस O को मैं हटा दूं, केवल एक H यहां पर रह जाए तो ये डीऑक्सीराइबोज हो जाएगा। राइबोज आरएनए में होता है और डीऑक्सीराइबोज डीएनए में होता है। तीसरा कार्बन और पांचवा कार्बन, इन दो पर, इन जब ये डीएनए आरएनए बनाएगा तो इन दोनों कार्बन पर फॉस्फेट का अटैचमेंट होता है। तो एक बार फिर से समझो, पहला कार्बन ये तय, पहला carbon for attachment of base, second carbon for determination of ribose as well as deoxyribose, third and fifth for attachment of phosphate. फिर ये ऑक्सीजन क्या करेगा? देखो याद रखना, ये, अ, पेंटोज शुगर में जिस साइड पर ऑक्सीजन होता है वो डीएनए का फाइव डैश साइड कहलाता है। समझ गए ना क्या कहलाता है? Five dash side. और जिस पर ऑक्सीजन नहीं होता वो थ्री डैश साइड कहलाता है। तो इसका जो डायमेंशन तय होगा, whether it, uh, DNA is five dash और थ्री डैश, डीएनए और आरएनए, ये किससे तय होगा? ये इस ऑक्सीजन से तय होगा। ठीक है, फिर एक हम हेक्सोज को समझ लें। अब हेक्सोज को देख लो, इसमें, अ, हेक्सोज में क्या क्या आता है? ग्लूकोज, फ्रक्टोज, गैलेक्टोज। ये इसका पहला कार्बन, दूसरा कार्बन, तीसरा कार्बन, चौथा कार्बन, पांचवा कार्बन, छठा कार्बन बाहर निकल जाएगा और यहाँ पर ऑक्सीजन रहेगा। अब इसमें ये ग्लूकोज का बेसिक स्ट्रक्चर है, जिसमें याद रखना इसका जो थर्ड कार्बन है ये रिवर्स होता है, इसका ओ एच ऊपर के साइड में चला जाता है और एच नीचे के साइड में आ जाता है। तो ये हो गया हेक्सोज। अब थोड़ा सा बात कर लें होमो एंड हेटेरो पॉलीसेक्राइड। बेटा होमो और हेटेरो पॉलीसेक्राइड में क्या अंतर है? होमो पॉलीसेक्राइड जो एक ही तरह के, अ, उससे बना है, यूनिट से बना है, जैसे कि मान लो पूरा पॉलीसेक्राइड ग्लूकोज से बना है तो वो क्या कहलाएगा? होमो पॉलीसेक्राइड। लेकिन अगर ग्लूकोज, फ्रक्टोज, गैलेक्टोज कई तरह के मोनोसेक्राइड से बना है तो क्या कहलाएगा? हेटेरोपॉलीसेक्राइड। अब इसमें एक फॉर्मूला है, श्याम गोपाल को दिया, क्या दिया? पीएम दिया। तो इसमें याद रखना पीएम जो है ये हेटेरोपॉलीसेक्राइड और श्याम गोपाल को दिया ये होमोपॉलीसेक्राइड है, मतलब सिंगल यूनिट से बना है। तो यहाँ पे एस का मतलब क्या हुआ? स्टार्च, जी का मतलब ग्लाइकोजन, सी टू का मतलब काइटिन और सेलुलोज, और डी आई ए मतलब डेक्सट्रिन, इन्यूलिन एंड अगर। ठीक है, इसमें से इन्यूलिन किससे बना है? फ्रक्टोज से बना है। और हेटेरोपॉलीसेक्राइड में क्या आता है? पेक्टिन और म्यूकोपॉलीसेक्राइड। इसमें याद रखना ग्लाइकोजन एनिमल का रिजर्व फूड मटेरियल है, स्टार्च प्लांट का रिजर्व फूड मटेरियल है, और स्टार्च में आयोडीन को होल्ड करने की कैपेसिटी होती है, जिसके चलते ये मीडियम में ब्लू कलर देता है। ऐसी कैपेसिटी दूसरे पॉलीसेक्राइड में नहीं होती। और एक बात और याद रखना, एक यहाँ फॉर्मूला रखना R R, R for right, R for reducing. Normally polysaccharide का जो राइट एंड है वो कैसा होता है? रिड्यूसिंग होता है, और लेफ्ट एंड कैसा होता है? नॉन रिड्यूसिंग होता है। इस बात को याद रखना। अब हम आ जाते हैं न्यूक्लिक एसिड के ऊपर। इसमें एक फॉर्मूला याद रखना है, B S P, base sugar phosphate. ठीक है, बेस का मतलब क्या है? नाइट्रोजनस बेस, एस का मतलब शुगर, पी का मतलब फॉस्फेट। नाइट्रोजनस बेस में दो तरह का आता है, प्यूरिन एंड पिरिमिडीन। शुगर भी दो आता है, राइबोज एंड डीऑक्सीराइबोज, हम पढ़कर आए हैं। फॉस्फेट मतलब H three P O four.
अब आ जाओ, सबसे पहले बात कर लें नाइट्रोजिनस बेस। इसका फॉर्मूला है एग कट। इसमें एग का स्पेलिंग हमने चेंज कर दिया ए जी, तो इसमें ए जी प्यूरिन है और कट प्रीमिडीन है। प्यूरिन में क्या आएगा? Adenine and guanine, A for adenine, G for guanine, और ये डबल रिंग स्ट्रक्चर है जिनमें पाँच कार्बन और चार नाइट्रोजन होता है। अगर हम प्रीमिडीन की बात करें तो इसमें साइटोसिन, यूरेसिल और थाइमिन है। ये सिंगल रिंग स्ट्रक्चर है जिसमें चार कार्बन और दो नाइट्रोजन होता है। अब हम जरा बात करें बच्चों, याद रखना जब बेस शुगर से मिल जाएगा राइबोज या डीऑक्सी राइबोज शुगर से, तो ये क्या कहलाएगा? न्यूक्लियोसाइड। और जब ये शुगर के साथ साथ फॉस्फेट से भी जुड़ जाएगा, मतलब base, base plus sugar plus phosphate, तो ये क्या कहलाएगा? न्यूक्लियोटाइड। एडेनिन का न्यूक्लियोसाइड क्या कहलाएगा? एडिनोसाइन और डीऑक्सी एडिनोसाइन, जबकि इसका न्यूक्लियोटाइड क्या कहलाएगा? Adenylic acid. ग्वानिन का न्यूक्लियोसाइड क्या कहलाएगा? ग्विनोसाइन और डीऑक्सी ग्विनोसाइन, जबकि इसका न्यूक्लियोटाइड क्या कहलाएगा? ग्यूनोलाइक एसिड। साइटोसिन का न्यूक्लियोसाइड क्या कहलाएगा? साइटिडाइन और डीऑक्सीसाइटिडाइन, जबकि इसका न्यूक्लियोटाइड क्या कहलाएगा? Cytidylic acid. Thymine का न्यूक्लियोसाइड क्या कहलाएगा? थाइमिडाइन और डीऑक्सीथाइमिडाइन, जबकि इसका न्यूक्लियोटाइड क्या कहलाएगा? Thymidylic acid. Uracil का न्यूक्लियोसाइड क्या कहलाएगा? यूरिडाइन और ऑक्सीयूरिडाइन, जबकि इसका न्यूक्लियोटाइड क्या कहलाएगा? Uridylic acid. Got it my point? अब जरा नाइट्रोजनस बेस का स्ट्रक्चर देखो, ये प्यूरिन है, प्यूरिन में फर्स्ट पोजीशन पर नाइट्रोजन है, बाकी सेकंड पर कार्बन है, थर्ड पर फिर nitrogen, fourth, fifth, sixth, then seventh पे नाइट्रोजन, देन एट और नाइन्थ पर नाइट्रोजन, मतलब चार पोजीशन पर नाइट्रोजन है, वन थ्री सेवन नाइन। अगर प्रीमिडीन की बात करें तो इसका काउंटिंग यहाँ से चालू करेंगे, तो इसके फर्स्ट पर nitrogen, second, third, fourth, fifth पर फिर नाइट्रोजन और सिक्स्थ पर फिर कार्बन हो जाएगा। मतलब इसके फर्स्ट और फाइव पर क्या है, इसके फर्स्ट और फाइव पर नाइट्रोजन है। इस बात को बच्चों अच्छी तरह से याद रखना है। अब इसका एडेनिन का न्यूक्लियोसाइड का स्ट्रक्चर हम समझ लें। ये एडेनिन हुआ, एडेनिन से एडेनिन कहाँ जुड़ा? ये पेंटोज शुगर के फर्स्ट कार्बन पर जुड़ा। ये पेंटोज हमें कैसे मालूम है कि उस सेकंड पर ओ एच है? अगर केवल एच होता तो ये क्या हो जाता, ये पेंटोज में हो जाता डीऑक्सीराइबोज, अभी ये राइबोज, और फिर इसके फिफ्थ पर आकर ये फॉस्फेट जुड़ गया, तो ये हो गया एडिनाइलिक एसिड। इसी तरह से ये क्या है, यूरेसिल है, देख लो ये वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स, मतलब इसके थ्री, फोर, फोर और सिक्स पर ऑक्सीजन है, जबकि इसके फाइव पर क्या है, फाइव और फर्स्ट पर नाइट्रोजन। ठीक है, इससे क्या जुड़ा, ये जुड़ गया राइबोज शुगर से, तो क्या बन गया, यूरिडाइन। ये इसका न्यूक्लियोसाइड। बेटा ये एनसीईआरटी के डायग्राम है। अब ये एनसीईआरटी का दूसरा डायग्राम देखो, ये वॉटसन एंड क्रिक ने बताया कि डीएनए कैसा स्ट्रक्चर है, ये डबल हेलिकल स्ट्रक्चर है। इसमें एक हेलिक्स होगा फाइव डैश थ्री डैश, जबकि दूसरा होगा थ्री डैश फाइव डैश। दोनों के फाइव डैश साइड में ऑक्सीजन ऊपर के, मतलब और जो ऑक्सीजन का साइड है वो फाइव डैश साइड है। अब देखो थायमीन डबल बॉन्ड से एडेनिन से जुड़ गया, ग्वानिन डबल बॉन्ड से साइटोसिन से जुड़ गया, और इन दोनों ने डीएनए डबल हेलिक्स का सेंट्रल पोर्शन बना दिया, लेडर वाला पोर्शन बना दिया। अब थायमीन के बाहर क्या जुड़ा, शुगर, इसका ऑक्सीजन ऊपर है तो ये फाइव डैश हो गया। फिर उसके बाहर ये थ्री पर क्या जुड़ा, फॉस्फेट, और यहाँ फाइव पर फॉस्फेट जुड़ जाएगा, तो ये फाइव, तो ये पूरा डीएनए बनकर तैयार हो जाएगा। इसी तरह से आप दूसरे साइड में देखो, एडेनिन इस, अ, शुगर के, देखो यहाँ पर केवल ऑक्सीजन है तो ये डीऑक्सीराइबोज है, इस शुगर के फर्स्ट पर जुड़ा, और उसके बाद इसके थ-, इसके जो है फिफ्थ पर क्या जुड़ा है, इसके फिफ्थ पर फॉस्फेट जुड़ा है। Got it my point. Fifth, fifth पे क्या जुड़ा है, इसके फिफ्थ पर फॉस्फेट जुड़ा हुआ है। यही फॉस्फेट ये दूसरे शुगर के थर्ड को अटैच कर रहा है, इसके फिफ्थ पर है और इसके थर्ड पर है। तो फाइव और थर्ड, एक शुगर का, एक शुगर का फाइव, एक का थर्ड, दोनों के बीच में ये बॉन्ड बन रहा है, जिसे हम कहते हैं फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड। फॉस्फेट ये बॉन्ड बना रहा है और दो शुगर के साथ बना रहा है, तो ये हो जाएगा फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड और ये डीएनए का स्ट्रक्चर हो जाएगा। ये कौन से डीएनए का स्ट्रक्चर है, ये बी डीएनए का स्ट्रक्चर है। अब थोड़ा सा हम बात करेंगे किसके बारे में, लिपिड के बारे में। तो देखो ये हमने लिया ग्लिसरॉल, और ग्लिसरॉल क्या है, ग्लिसरॉल प्रोपेन का एल्कोहल है, मतलब C H two O H, C H O H और C H two H, this is glycerol. अगर आप फैटी एसिड की बात करोगे तो फैटी एसिड क्या है, लॉन्ग चेन कार्बोक्सिलिक एसिड है, जिसको सिंपली हम लिखते हैं C S three C double O H. इसके साथ में आर और जोड़ते हैं क्योंकि ये लॉन्ग चेन होता है। अगर इसको हम चाहें तो सी एच थ्री के बजाय हम आर डैश भी लिख सकते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, R one C double O H. या हम चाहें इसको उल्टा कर दें, यहां से चालू करें तो H O O C R one, ऐसे भी हम फैटी एसिड को लिख सकते हैं। Got it my point. अब यहां से आगे बढ़ते हैं। अब देखो यहां पर हमने ये ग्लिसरॉल लिया, C H two O H, C H O H, और उसके सामने तीन हमने फैटी एसिड को तीन फैटी एसिड को रिवर्स करके लिख दिया, R one C double O H, R two C double O H, R three C double O H. R one, R two, R three हमने केवल ये दिखाने के लिए दिया है कि ये अलग अलग। अब तीनों में से एक एक एच टू ओ मॉलिक्यूल बाहर निकल जाएगा और ये आपस में जुड़ जाएंगे, यहाँ का एच यहाँ का ओ एच, तो ये क्या बनाएगा, ये बनाएगा C H two O C R one plus H two O, फिर C H two O, C H two O O C R two plus H two O और C H two O O C R three H two O. तो जब ये एक ग्लिसरॉल तीन फैटी एसिड के साथ जुड़ जाएगा तो ये क्या बन जाएगा, ट्राइग्लिसराइड या लिपिड। अब एक चीज यहाँ पे और समझना है, this molecule is called as phosphate. देखो इसके सेंटर पे पी है, तीन साइड में तीन ओ एच है और एक साइड में एक डबल बॉन्ड ओ है। This is called as phosphate. Commonly this is called as H three P O four. अगर फॉस्फेट को हम जोड़ दें ग्लिसरॉल के, ग्लिसरॉल के किसी एक यूनिट के साथ, तो ग्लिसरॉल का यूनिट मान लो कि ये साइड वाला क्या हो जाएगा, सी एच टू ओ एच, उसके साथ हमने जोड़ दिया पी ओ एच ओ एच, ये इसका ओ एच और ये एच बाहर निकल जाएगा, तो ये क्या बनेगा, C H two O P double bond O, नीचे ओ एच और O H plus H two O, this is called as phospholipid. ये फॉस्फोलिपिड कहलाता है। और अब ये एक और मॉलिक्यूल है, ये कहलाता है कोलिन। कोलिन में देखो आप, कोलिन वास्तव में ये पांच कार्बन वाले, ये पांच कार्बन वाले हाइड्रॉन, हाइड्रोकार्बन के मॉडिफिकेशन से बना है। देखो इसमें C S three, C S three, C S three, C H two, C H two और ओ एच, बेसिकली एल्कोहलिक, और बीच में इसमें एन है। अगर कोलिन को हम फॉस्फोलिपिड के साथ जोड़ दें, फॉस्फोलिपिड के साथ हम कोलिन को जोड़ दें, तो देखो ये इस तरह का मॉलिक्यूल बन जाएगा। ये C H two O C R one, C H O C R two और यहाँ पर C H two O P O, फिर C H two C H two N. ये this entire structure is called as phospholipid. ये किससे मिलकर बना है? ये triglyceride plus phosphate plus choline से मिलकर बना है, कंपाउंड मॉलिक्यूल है। फिर ये हुआ कोलेस्ट्रॉल। कोलेस्ट्रॉल में कुल मिलाकर पांच कार्बन रिंग है और एक, अ, बेंजीन रिंग और एक पायरोल रिंग अल्टरनेट है, बेंजीन रिंग then pyrrole, फिर बेंजीन, फिर पायरोल, फिर बेंजीन, मतलब तीन बेंजीन रिंग और दो पायरोल रिंग से मिलकर बना हुआ है। This structure is called as cholesterol. ये क्या कहलाता है? कोलेस्ट्रॉल कहलाता है। अब थोड़े बॉन्ड के बारे में बात कर लें तो देखो ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड किसमें पाया जाता है? हाइड्रोकार्बन में। ग्लूकोज ग्लूकोज से कैसे जुड़ता है? ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड से। और, और फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड कहाँ पाया जाता है? डीएनए और आरएनए में। और पेप्टाइड बॉन्ड कहाँ पाया जाता है? प्रोटीन में, अमीनो एसिड के बीच में पेप्टाइड बॉन्ड होता है। अब हम बात कर लें dynamics of dynamic state of body constituent, concept of metabolism. अब मेटाबॉलिज्म का मतलब क्या है? देखो मेटाबॉलिज्म में दो तरह की एक्टिविटी है, इस बात को यही समझ लो। मॉलिक्यूल का ब्रेकडाउन क्या कहलाता है? कैटाबॉलिज्म, मतलब डिग्रेडेशन क्या कहलाता है? कैटाबॉलिज्म। और उसका सिंथेसिस मतलब एसोसिएशन क्या कहलाता है? एनाबॉलिज्म।
और मतलब ब्रेकिंग क्या कहलाता है? कैटाबॉलिज्म। और सिंथेसिस क्या कहलाता है? एनाबॉलिज्म। और दोनों को मिलाकर हम क्या कहते हैं? मेटाबॉलिज्म। मेटाबॉलिज्म लगातार चलते रहता है। अब कैसे चलता रहता है जानने का प्रयास करेंगे। देखो, the breaking and making is through chemical reaction constantly occurring in living organism. लगातार बनता है, टूटता है। Together all this chemical reaction are called as metabolism. अब मेटाबॉलिक कुछ एग्जाम्पल समझ लो। Removal of carbon dioxide from amino acid making an amino acid into an amine. अगर अमीनो एसिड में से कार्बन डाइऑक्साइड को निकाल दोगे तो ये अमीन बन जाएगा। Removal of amino amino group in a nucleotide base और hydrolysis of glycosidic bond in disaccharide. जैसे माल्टोज के ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड का ब्रेकडाउन करोगे तो दो मॉलिक्यूल ग्लूकोज के बन जाएंगे, इस बात को याद रखना। अब metabolic pathway, metabolite are converted into each other in a series of linked reaction called metabolic pathway. बेटा ए से बी बनता है, बी से सी बनता है, सी से डी बनता है, डी से डी बनता है, डी से ई बनता है। This is called as metabolic pathway. ये लीनियर भी हो सकता है और सर्कुलर भी हो सकता है। फिर देखो dynamic state of body constituent. Flow of metabolite through metabolic pathway has a definite rate and direction like automobile traffic. This uh, metabolic flow is called as the dynamic state of body constituent. लगातार एक से दूसरे मेटाबोलाइट का बनना dynamic state of body constituent. अब एक बात याद रखना, this interlinked metabolic traffic is very smooth and without a single reported mishap for healthy condition. Healthy condition में इसमें एक भी मिसहैप नहीं होता। Another feature of this metabolic reaction is the every reaction is catalyzed reaction. एक तो इसमें कुछ भी गलती नहीं होती और सारी रिएक्शन कैसा रिएक्शन है? Catalyse reaction. अब आ जाओ metabolic basis of living state. तो हमने बात कर लिया एनाबॉलिज्म और कैटाबॉलिज्म। एनाबॉलिज्म मतलब क्या होता है? Synthesis. Metabolic pathway can lead to a more complex structure from a simpler structure. For example, acetic acid become cholesterol. Catabolism का मतलब क्या होता है? ब्रेकडाउन होता है, जैसे ग्लूकोज का लैक्टिक एसिड में टूटना। ठीक है, अब आ जाओ the living state. The steady state is non equilibrium state. बेटा एक बात समझ लो, एक बात अच्छी तरह से यहाँ समझ लो कि अगर हमारी बॉडी में, थोड़ा देर के लिए समझ लो कि अगर हमारी बॉडी में देखो क्या होता है, ए से बी बनता है, बी से सी बनता है, सी से डी बनता है, फिर डी से अगर ए बन जाए तो ये एक्विलिब्रियम हो जाएगा, मेटाबॉलिक एक्विलिब्रियम हो जाएगा। और अगर एक्विलिब्रियम हो जाएगा तो कुछ भी काम नहीं होगा, हमें जिंदा रहने के लिए काम करना है। तो हमारा सिस्टम लगातार प्रयास करता है कि एक्विलिब्रियम ना आए और सिस्टम नॉन एक्विलिब्रियम फेज में रहे। ये ये प्रयास लगातार हमारे सिस्टम के द्वारा किया जाता है। इस बात को अच्छी तरह से दिमाग में सेट करके रखना। कौन प्रयास करता है? ये प्रयास लगातार हमारा सिस्टम करता है। ठीक है, तो अगर सर्वाइव करना है तो नॉन एक्विलिब्रियम फेज चाहिए। एक्विलिब्रियम इक्विलिब्रियम फेज में कोई भी काम नहीं होता, ये हमने यहाँ एक्सप्लेन करने का प्रयास किया है। अब आ जाओ एंजाइम के ऊपर। मोस्ट इस पूरे biomolecule में जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो एंजाइम है। याद रखना लग, लगभग सभी एंजाइम क्या है, प्रोटीन है, केवल दो एंजाइम है जो आरएनए से बने हैं, कौन सा, राइबोजाइम और राइबोन्यूक्लियस पी। एक्टिव साइट के बारे में हमने बात कर लिया कि प्रोटीन के टर्सरी स्ट्रक्चर के बीच में जो गैप होते हैं ये सर्विसेज और एक्टिव साइट कहलाते हैं। ये एंजाइम यहाँ पर किसको फंसाता है, सबस्ट्रेट को फंसाता है, जिससे कि रिएक्शन होता है। अब कैटलिस्ट और एंजाइम का अंतर समझ लो। कैटलिस्ट कहाँ काम करता है, हाई टेम्परेचर पर। एंजाइम कहाँ करता है, specific range of temperature. Catalyst का इस्तेमाल हम कहाँ करते हैं, इंडस्ट्री में करते हैं, इन विट्रो करते हैं, जबकि एंजाइम कहाँ करता है, लिविंग सिस्टम में इन विवो काम कर, इन विवो काम करता है। हालांकि दोनों के काम करने का तरीका एक ही जैसा होता है, ये बात समझ में हम, ये बात हमें समझना है, ठीक है। अब उसके बाद हम बात करेंगे फिजिकल एंड केमिकल चेंज, इनको समझने की जरूरत है। Physical change, physical and chemical change. Physical change में क्या होता है, change in shape without breaking of bond. अगर पोजीशन बदल जाए लेकिन किसी भी बॉन्ड का ब्रेक डाउन ना हो, जैसे बर्फ से पानी का बनना, पानी से वेपर का बनना, जलवाष्प का बनना, ये क्या कहलाएगा, फिजिकल चेंज। लेकिन जहां पर बॉन्ड का ब्रेकडाउन होता है और नए बॉन्ड बढ़ते हैं, this is called as chemical change. जैसे स्टार्च से ग्लूकोज का बनना, इसमें पुराने बॉन्ड टूटते हैं, नए बॉन्ड बनते हैं, this that's why this is called as chemical change. फिर एक रेट ऑफ रिएक्शन होता है। रेट ऑफ फिजिकल और chemical process refer to the amount of product formed per unit time. एक यूनिट टाइम पर जितना अमाउंट बनता है वो क्या कहलाता है, this is called as rate of reaction. It can be expressed as rate is equal to delta P and delta T. Rate can also be called velocity if the direction is specified. अगर स्पेसिफिक डायरेक्शन है तो ये वेलोसिटी हो जाएगा। अब एक एग्जाम्पल यहाँ पे समझो, गजब का एग्जाम्पल है। एक एंजाइम है कार्बोनिक एनहाइड्रेज एंजाइम, कहाँ कहाँ पाया जाता है, ये साइटोप्लाज्म में होता है, आरबीसी में होता है। क्या करता है, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर को जोड़ के एच टू सी ओ थ्री बनाता है। अब याद रखना, enzyme carbonic anhydrase fastest enzyme है। क्यों फास्टेस्ट है? अगर इस एंजाइम का इस्तेमाल नहीं कर रहे हो तो एक घंटे में कार्बोनिक एसिड के 200 मॉलिक्यूल बनते हैं। कितने? 200। अगर इसका इस्तेमाल कर रहे हो तो एक सेकंड में 6 लाख भैया जरा कंपैरिजन कर लो बाल गोपाल, एक घंटे में 200 और एक सेकंड में 6 लाख, मतलब ये एंजाइम रेट के रिएक्शन को 10 मिलियन टाइम बढ़ा देता है। That's why this is called as fastest enzyme. इस बात को याद रखना। अब एक टर्म आता है मेटाबॉलिक पाथवे। मेटाबॉलिक पाथवे का मतलब क्या होता है? A multi-step chemical reaction when each of the step is catalyzed by same enzyme complex of different enzyme. अब इसका आप लोगों ने पढ़ा है ग्लाइकोलिसिस और क्रेब्स साइकिल। ग्लाइकोलिसिस और क्रेब्स साइकिल में ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होता है, पायरुविक एसिड में होता है, ठीक है। और C six H twelve O six plus O two, नहीं बेटा, ग्लाइकोलिसिस और क्रेब्स साइकिल में इसका ब्रेकडाउन, इसका जो है ब्रेकडाउन होता है। अगर हम क्रेब्स साइकिल को ऐड कर देंगे तो C O two plus H two O में वो टेन स्टेप, उसका टेन स्टेप है, हर स्टेप का एक एंजाइम। तो जो ऐसा लॉन्ग चेन एंजाइमेटिक रिएक्शन है, this is called as metabolic pathway, ठीक है। तो यहाँ ये पायरुविक एसिड में भी जाएगा, इसमें भी टेन स्टेप रहेंगे और टेन डिफरेंट एंजाइम रहेंगे। तो जब कई सारी एंजाइमेटिक रिएक्शन लिंक्ड होती है, this is called as metabolic pathway. कुछ और एग्जाम्पल है मेटाबॉलिक पाथवे के, जैसे हमारे स्केलेटल मसल्स में अगर ऑक्सीजन नहीं है तो लैक्टिक एसिड बनता है और ऑक्सीजन है तो पायरुविक एसिड बनता है। इसी तरह से ईस्ट में जब फर्मेंटेशन होता है तो क्या होता है, एथेनॉल या अल्कोहल बनता है। All this are example of metabolic pathway. अब सवाल इस बात का, एंजाइम काम कैसे करता है, जरा इसको समझो। देखो, सबसे पहले एंजाइम प्लस सबस्ट्रेट। सबस्ट्रेट का मतलब क्या है, जिसमें मॉडिफिकेशन होना है, ये कॉन्टेक्ट में आते हैं और दोनों आपस में जुड़ जाते हैं। ये कहलाता है एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स और ई एस कॉम्प्लेक्स। अब सबस्ट्रेट के जो पुराने बॉन्ड हैं उनका ब्रेकडाउन हो जाता है और नए बॉन्ड बनते हैं। उसके बाद ये हो जाता है enzyme product, enzyme product complex. क्या कहलाता है, एंजाइम प्रोडक्ट कॉम्प्लेक्स, ठीक है। और बाद में एंजाइम और प्रोडक्ट ये दोनों अलग-अलग हो जाएंगे। इस बात को अच्छी तरह से याद रखना, एंजाइम और प्रोडक्ट दोनों आपस में सेपरेट हो जाएंगे। अब इसमें एक बात याद रखना, देखो एक फंडामेंटल बात याद रखना, यहाँ पे ईएस कॉम्प्लेक्स और ईपी कॉम्प्लेक्स ये दोनों कैसे ट्रांजिएंट कॉम्प्लेक्स हैं, टेम्परेरी कॉम्प्लेक्स हैं, बट इनके मॉडिफिकेशन में बहुत ज़्यादा एनर्जी की जरूरत पड़ती है, क्योंकि सबस्ट्रेट के बॉन्ड का ब्रेकडाउन होता है और प्रोडक्ट के बॉन्ड, बॉन्ड का सिंथेसिस होता है। तो बहुत ज़्यादा एनर्जी ईएस कॉम्प्लेक्स और ईपी कॉम्प्लेक्स को मेंटेन करने में लगती है, and this energy is called as energy of activation.
ये ट्रांजिएंट कॉम्प्लेक्स का जो एनर्जी है, this is called as energy of activation और एक्टिवेशन एनर्जी। अगर आप एंजाइम का इस्तेमाल नहीं कर रहे हो तो देखो ये इतनी एक्टिवेशन एनर्जी इसमें खर्च होगी। एंजाइम क्या करता है, एक्टिवेशन एनर्जी को कम कर देता है। अगर एंजाइम का इस्तेमाल कर रहे हो तो एक्टिवेशन एनर्जी इतना रह जाएगा। मतलब एंजाइम क्या करता है, एक्टिवेशन एनर्जी को डिक्रीज कर देता है, जिससे रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ जाता है। इस बात को याद रखना, enzyme decrease activation energy and accelerate the rate of reaction, accelerate the rate of reaction, you have to keep in your brain. अब एक बात याद रखना, जितने मॉलिक्यूल हैं सबको मेंटेन करने के लिए एनर्जी के एक, एनर्जी की एक अमाउंट की जरूरत होती है, जो क्या कहलाता है, एनर्जी स्टेटस। अब मान लो कि सबस्ट्रेट का एनर्जी स्टेटस ज्यादा है, जैसे इस रिएक्शन में है, और प्रोडक्ट देखो ये प्रोडक्ट बिल्कुल नीचे लिखा है, मतलब इसका एनर्जी स्टेटस कम है। अगर सबस्ट्रेट का एनर्जी स्टेटस ज्यादा है, प्रोडक्ट का कम है, तो रिएक्शन के दौरान एनर्जी का रिलीज होगा and such kind of reaction is called as exothermic reaction. अगर इसका उल्टा है, मान लो सबस्ट्रेट में यहां बनाता, प्रोडक्ट यहां बनाता, मतलब सबस्ट्रेट का एनर्जी स्टेटस कम होता है, प्रोडक्ट का ज्यादा होता, तो रिएक्शन के दौरान एनर्जी कंज्यूम होती। Such kind of reaction are called as endothermic reaction. अब बात कर लें factor affecting enzyme action. Mainly तीन फैक्टर हमें पढ़ना है, पीएच पढ़ना है, टेम्परेचर पढ़ना है, और उसके अलावा क्वांटिटी ऑफ सबस्ट्रेट। ये तीन फैक्टर हमें पढ़ना है। तो सबसे पहले हम पीएच की बात करें तो बेटा एंजाइम एक डेफिनाइट पीएच की रेंज में काम करते हैं। एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं आपको दिखाना चाहूंगा, जैसे पेप्सिन, पेप्सिन 1.5 से 3.5 के बीच में काम करता है। अब मान लो जहां पर ये रिएक्शन चल रहा है उसका पीएच मान लो 1 है, ठीक है, तो जैसे जैसे आप 1 से पीएच बढ़ाओगे और बढ़ाते बढ़ाते 1 से बढ़ाते बढ़ाते आप 1.5 से 3.5 तक आओगे तो रेट ऑफ रिएक्शन लगातार बढ़ता जाएगा और 3.5 पर ये पीक पर आ जाएगा। लेकिन अब अगर आप पीएच 4 करोगे, 5 करोगे, तो रेट ऑफ रिएक्शन डाउन होना स्टार्ट हो जाएगा। इस बात को अच्छी तरह से दिमाग में सेट करके रखना। मतलब अप्रोप्रिएट पीएच अगर होगा तो रेट ऑफ रिएक्शन मैक्सिमम रहेगा, अदरवाइज डाउन होना शुरू हो जाएगा। यही बात टेम्परेचर के बारे में है। मान लो एक एंजाइम है जो 25 से 35 डिग्री सेल्सियस के बीच में काम करता है और रिएक्शन साइड पर टेम्परेचर 15 है, तो 15 से 25, 35 तक आते आते मैक्सिमम रेट ऑफ रिएक्शन हो जाएगा। और 25 के बाद क्या होगा, 35 के बाद क्या होगा, ये रेट ऑफ रिएक्शन डाउन होना शुरू हो जाएगा। इस बात को अच्छी तरह से याद रखना है। अब थोड़ा सा हम क्वांटिटी ऑफ सबस्ट्रेट की, मा, की का मामला और समझ लें। देखो अगर आप सबस्ट्रेट की क्वांटिटी बढ़ाओगे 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 तो रे वेलोसिटी ऑफ रिएक्शन भी लगातार बढ़ता जाएगा। उसके बाद एक पॉइंट ऐसा आएगा जहां पर ये बढ़ना बंद हो जाएगा। This is called as B max, point of maximum velocity, लेकिन unlike to pH and temperature it will not be decrease, it will be stable. ये कम नहीं होगा। पीएच में जैसे कंसंट्रेशन और ज्यादा बढ़ाने पर ये कम होने लगता है, यहाँ पर ये कम नहीं होगा बट स्टेबल हो जाएगा। This point is called as B max और point of maximum velocity, and 50% of B max is called as B max by 2 और K M, K M for Michaelis constant. ठीक है, तो याद रखना इसमें के एम भी आपको याद रखना है और बी मैक्स भी याद रखना है, और ये भी याद रखना है कि जब आप क्वांटिटी ऑफ सबस्ट्रेट की बात करते हो तो ये कम नहीं होता, स्टेबल हो जाता है। अब कुछ ऐसे पदार्थ हैं जो एंजाइम एक्टिविटी को रोक देते हैं, एंजाइम एक्टिविटी को रोक देते हैं, कुछ ऐसे कंटेंट हैं। ठीक है, क्या कैसे रोक देते हैं? सबसे कॉमन एग्जाम्पल क्या है? Competitive inhibitor. हमने बात किया कि सबस्ट्रेट कहाँ फिट होता है, प्रोटीन के एंजाइम, एंजाइमेटिक प्रोटीन के टर्सरी स्ट्रक्चर के एक्टिव साइट या सर्विसेज में फिट होता है। Got it my point? अब मान लो कि और जो सर्विसेज का जो उसका शेप है और जो सबस्ट्रेट का शेप है वो एक दूसरे का कॉम्प्लीमेंट्री होता है। अब अगर कोई ऐसा केमिकल है जो सबस्ट्रेट से मैच करता है, सबस्ट्रेट से लगभग लगभग मैच करता है, अगर ऐसा कोई केमिकल है, इस बात को समझ लो, अगर ऐसा कोई केमिकल है जो सबस्ट्रेट से मैच करता है तो ये भी क्या होगा कि एंजाइम की एक्टिव साइट में फिट हो जाएगा, जिसके चलते क्या होगा कि जिसके चलते क्या होगा, इसके चलते भाई ऐसा होगा कि एंजाइम को फिट होने के लिए कम एक्टिव साइट खाली रह जाएंगी। Such kind of inhibition is called as competitive inhibition. इसका बेस्ट एग्जाम्पल क्या है याद रखना, succinic dehydrogenase enzyme. Succinic dehydrogenase enzyme जो है, जो सक्सीनेट के लिए होता है, उस सक्सीनेट से मिलता जुलता मेलोनेट है। अगर बायोरिएक्टर में मेलोनेट पहुंच जाए तो जो है रेट ऑफ रिएक्शन डिक्रीज हो जाएगा। इस कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन का हम इस्तेमाल करते हैं बैक्टीरियल पैथोजन को कंट्रोल करने के लिए। अब इसके अंतिम पॉइंट पर बढ़ते हैं, type of enzyme. How many type of enzyme are there? एक फॉर्मूला याद रखना है, होली त्योहार, छह टाइप का एंजाइम। सबसे पहले hydrolysis, oxido reductase, then lyase, ligase, isomerase and T for transferase. अब देखो हाइड्रोलिसिस, हमारे जितने डाइजेस्टिव एंजाइम है all of them are hydrolysis. ये क्या करते हैं हमारे डाइजेस्टिव एंजाइम क्या करते हैं बच्चों, ये ऐसा करते हैं वाटर की प्रेजेंस में फूड मटेरियल का ब्रेकडाउन करते हैं।
जबकि लाइसिस क्या करते हैं? विदाउट वाटर ब्रेक डाउन करते हैं। लाइगेज क्या करता है? दो मॉलिक्यूल को जोड़ने का काम करता है। ऑक्सीडो रिडक्टेज एक मॉलिक्यूल का ऑक्सीडेशन करता है, मतलब उससे इलेक्ट्रॉन लेता है, दूसरे का रिडक्शन करता है, मतलब उसको इलेक्ट्रॉन देता है। आइसोमरेज एक आइसोमर को दूसरे आइसोमर में बदलता है, जैसे ग्लूकोज को फ्रक्टोज में बदलना, फ्रक्टोज को गैलेक्टोज में बदलना। और ट्रांसफरेज क्या करता है? एक मॉलिक्यूल को दूसरे मॉलिक्यूल तक ट्रांसफर कर देता है। अब एक पॉइंट हमें और याद रखना है, कोफैक्टर। देखो आमतौर पे क्या होता है, एंजाइम किससे बनता है? प्रोटीन से बनता है, बट कभी-कभी एंजाइम में एक नॉन प्रोटीनियस कंटेंट भी होता है। ये नॉन प्रोटीनियस कंटेंट क्या कहलाता है? कोफैक्टर। तो एक फॉर्मूला यहाँ पे याद रखना, हैक पीसीएम। पीसीएम को हैक किया, यहाँ पर H for holo enzyme, A for apo enzyme, C F for cofactor, P for prosthetic group, C for coenzyme and M for metallic ion. इसका मतलब समझ लो, देखो एपो एंजाइम एंजाइम का प्रोटीनियस पार्ट है, जबकि कोफैक्टर उसका नॉन प्रोटीनियस पार्ट है। अच्छी तरह से याद रखना, एपो एंजाइम क्या है? प्रोटीनियस पार्ट है, कोफैक्टर क्या है? नॉन प्रोटीनियस पार्ट है। और अगर ये दोनों पार्ट मिल जाएं, इन दोनों पार्ट से एंजाइम बनाए, तो ऐसा एंजाइम क्या कहलाता है? This is called as holo enzyme. You have to keep in your brain. क्या कहलाता है? ये होलो एंजाइम कहलाता है। Got it my point? फिर अब देखो, कोफैक्टर अगर मजबूती के साथ जुड़ा हुआ है किससे? एपो एंजाइम से, then such kind of cofactor is called as prosthetic group. और अगर मजबूती के साथ नहीं जुड़ा है, इसे अलग किया जा सकता है, then this is called as coenzyme. And M for metallic ion, जैसे हीम जुड़ा हुआ है ग्लोबिन के साथ, तो ये मेटेलिक आयन कहलाता है। थोड़ा समझो, होलो एंजाइम क्या है? Proteinaceous part plus non proteinaceous part. Apo enzyme क्या है? Proteinaceous part of enzyme. Cofactor non proteinaceous, non proteinaceous part of enzyme. Prosthetic group क्या है? Tightly bound cofactor. वो एंजाइम क्या है? लूजली ट्रांजिएंट बाउंड कोफैक्टर, जो धीरे से जुड़ा है। मेटेलिक आयन का है? Zinc is a cofactor for proteolytic enzyme carboxypeptidase. बेटा कुल मिलाकर इतनी सी बातें, इतनी सी बातें हमें इसमें पढ़ना था जिनको हमने पढ़ लिया है। मेरा 25 साल का टीचिंग एक्सपीरियंस आपके सामने है, जिसमें एलन भी है, Aakash भी है, नारायणा भी है, देश के सारे ब्रांड है। मेरा पूरे एक्सपीरियंस से मैं ये, ये वीडियो बना रहा हूं और इनके बाहर क्वेश्चन जाने की संभावना बहुत ही कम है, क्योंकि हम पूरा एनसीईआरटी यहाँ कवर कर रहे हैं। अगर आपको लगता है कि मेरा काम आपके लिए प्रेशियस है, आपके लिए अच्छा है, तो मेरे वीडियो को, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, कमेंट करें, आप अपने व्हाट्सएप स्टेटस पर डालें। आपका छोटा सा सहयोग मेरा, मैं, मुझे बहुत उत्साह प्रदान करेगा। आपके एग्जामिनेशन तक मैं आपके साथ रहूंगा। Okay, all the best.